हेलो एट्टुडेंट आप सभी को आज मैं बताऊंगा कि कम्प्यूटर में क्लास 4 ते में कौन 사ा बुक वियल में मेरियल स्कूल पर लगा हुआ है इसमें आज हम जानेंगे कि बुक कौन सा है और इसमें कॉन नेन क्या क्या दिये है आपको Class 4th में आपको क्या-क्या पढ़ना है उसके जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगे तो चलिए बीना समय कमाई हुए इसको हम सुरू करते हैं कि Class 4th में कौन सा बुक लगा हुआ है यहां पर आप देख पा रहे होंगे कि यहां पर स्काइब का एक बुक लगा हुआ है जो उमेगा कमपनी की है इसमें आपका जो भी content दिया हुआ है Class 4th में तो content में हमारा क्या दिया हुआ है उसको हम आज जानेंगे कि इसमें content क्या-क्या है तो चलिए शुरू करते हैं तो सबसे पहले हमें आपके सबसे पहला जो हमारा lesson है तो उस lesson में सबसे पहला जो lesson है हमारा दिया है computer a machine second lesson जो आपका दिया हुआ है AMS Windows 7 उसके बाद से आपका third number पे AMS paint है fourth lesson जो आपका दिया हुआ है AMS Word 2007 five lesson आपका है AMS PowerPoint 2007 उसके बाद से last जो आपका lesson दिया हुआ है intern तो class fourth में जैसा कि यहां पे आप देख पा रहे हैं class fourth में जो lesson दिया हुआ है यह आपका six lesson है इन सभी lesson के बारे में हम जानेंगे एक एक वीडियो एक एक करके आपको मिलता रहेगा और जो भी वीडियो मिलेगा आपको daily by daily एक time पे आपको आप बता देजिएगा comment करके कि किस time पे आपको एक वीडियो से यह computer का उसको आपको उस time पे वीडियो upload कर दिया जाएगा उसको वहां से आप प्राप्त कर सकते हैं यहां पे हम देखते हैं कि lesson 1 में जो computer ए machine दिया है अप computer ए machine के बारे में जानेंगे उसके बास से आपका ms window 7 है ms window 7 के बारे में जानेंगे और paint है आपका ms word है ms powerpoint है internet इन सबी चीजों के बारे में हम अगली वीडियो में जानेंगे तो आज के लिए हम सिर्फ इतना ही रखते हैं कि यहां पे आपका class 4 में introduction जो आपका lesson का है वो आपको पूरी जानकारी मिल गई होगी इसमें क्या क्या आपका content में क्या क्या topic है क्या heading है उसकी वीडियो आपको मिलती रहेंगी और जो भी आपका video है उस content में जैसे कि आप यहां पे देख पा रहे होंगे यहां पे आपको दिखाए दे रहा होगा यह आपका content है इस content में आपको क्या क्या topic है इस तरह से आपको topic बता दिया जाए तो topic के लिए आप इसको अगर आप चाहते हैं तो इसका topic अलग से video बन जाएगा लेकिन इसमें जो भी आपका content में जो topic पढ़ा जाएगा उसको एक एक करके पढ़ा जाएगा इससे आपको कोई लिकत नहीं होगी तो आज के लिए सिर्फ इतना है मिलते हैं अगले वेडियो में